नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम प्राकर्त संख्या हैं, पूर्ण संख्या हैं, सम संख्या हैं, बिसम संख्या हैं, क्या होती हैं, इनको हम डीटेल में समझने वाले हैं, क्योंकि बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं, जिनको ये समझ नहीं आता है, कि पूर्ण संख संख्यां क्या होती हैं, समसंख्यां क्या होती हैं, इन सब को हम परिभासा के साथ याद करेंगे, ठीक है, तो सबसे पहले आती है हमारी प्राकृत संख्याएं, ठीक है, ये हमारी संख्याओं का पहला प्रकार है, ठीक है, प्राकृत संख्याओं को हम समझेंगे कैसे, तो प् और ये चलती जाएंगी और इनका कभी भी end नहीं आएगा, मतलब ये कभी खतम नहीं होगी, ठीक है, तो ऐसी संख्याएं जिनको हम गिन सकते हैं, और इनका कोई end नहीं है, ऐसी संख्याओं को हम क्या कहते हैं, प्राकृत संख्याओं कहते हैं, ठीक है, चलिए, अब आता है ह हम कैसे परिभासित करेंगे जब प्राकृत संख्याओं में जीरो को भी सामिल कर लिया जाए तो हम उनको बोलते हैं पून संख्याओं तो ये संख्याओं जीरो से स्टाट होती है जीरो, एक, दो, तीन, चार और इनका भी कोई end नहीं है ये कहां तक जाती है अनंत तक जाती है ठीक है तो ऐसी संख्याओं जो जीरो से स्टाट हो और अनंत तक जाएं उनको हम बोलते हैं पून संख्याओं ठीक है अच्छा आपसे ये सवाल कर लिया जाए कि क्या सभी पून संख्याओं प्राकर्ट संख्याओं होती हैं तो नहीं होती है क्योंकि इसमें 0 सामिल है और प्राकर्ट संख्याओं में 0 सामिल नहीं होता है ठीक है इसके बाद में आता है पूनांक संख्याओं ठीक है अब इसमें 0 से start होती है और अनंत तक जाती है उसको हम क्या बोलते हैं पूर्ण संख्या है ठीक है लेकिन जो पूर्णांग संख्या है वो 0 के दोनों और चलती है जैसे कि ये हमारी हो गई 0 ठीक है अब ये positive की तरब भी काम करेगा और negative की तरब भी काम करेगा जैसे कि 0 के उस तरब दोर भी आती है मतलब कि यहाँ पर minus 1 हो जाएगा minus का 2 हो जाएगा minus का 3 हो जाएगा और इनका भी कोई end नहीं है ये भी अनंद तक जाएगी ठीक है तो अब आप समझ गए कि पूर्ण संख्या क्या होती है पूर्ण संख्या है जीरो से start होती है अनंद तक जाती है और पू पुनांग संख्याएं क्या होती है ठीक है अब इसके बाद में आता है सम संख्या अब सम संख्या क्या होती है ठीक है तो यहाँ पर हम लिख देते हैं सम संख्या ठीक है अब सम संख्याएं क्या होती है इनको के से पहचानेंगे तो ऐसी संख्याएं जो दो से पूरी तरहे व ये क्या कहलाएंगी सम संख्याएं ठीक है एसी संख्याएं जो दो से पूरी तरह से विभाजित हो जाती हैं उन्हें हम सम संख्याएं कहते हैं ठीक है फिर आता है हमारा बिसम संख्याएं अच्छा बिसम संख्याएं क्या होंगी तो बिसम संख्याएं एसी संख्याएं होंग जो दो से पूरी तरह से विभाजित नहीं होंगी जैसे कि हमारा हो जाएगा देखिए एक हो जाएगा, तीन हो जाएगा, पांच हो जाएगा, साथ हो जाएगा, नो हो जाएगा इसके बाद में हमारा 11 हो जाएगा, 13 हो जाएगा, 15 हो जाएगा, 17 हो जाएगा तो यह ऐसी संख्याएं हैं, जो दो से पूरी तरह से विभाजित नहीं होती है ठीक है, और यह संख्याएं भी ऐस तरीके से बढ़ती हुई चली जाएंगी तो इनको हम बोलते हैं बिसम संख्याएं ठीक है अब इसके बाद में आता है हमारा क्या यह तो गई बिसम संख्याएं अब आता है हमारा भाज संख्याएं और अभाज संख्याएं ठीक है तो यहाँ पर हम लिख देते हैं भाज संख्या ठीक है भाज संख्या अच्छा भाज भाज संख्याएं क्या होगी भाज संख्याएं क्या होती है चलिए अब ये समझते है ठीक है तो भाज संख्याएं में केसी संख्याएं आएंगी तो देखिए भाज संख्याएं बेसंख्याएं होती है जो खुद से विभाजित होती है एक से भी विभाजित होती है और उसके अलाबा किसी ओर संक्या से भी विभाजित होती है, उसको हम बोलते हैं, भाज्ज संक्या है, जैसे कि, मान लिजे, हमारे पास में हो गया आठ, ठीक है? अब आठ को देखिए आप ध्यान से, तो आठ जो है, वो एक से भी विभाजित हो जाएगा, भाई एक से आठ में भाग लगाएंगे लग जाएगा ठीक है आठ से हम आठ में भाग लगाएंगे लग जाएगा आठ से हम चार से भाग लगाएंगे तो भी चला जाएगा और इसमें हम दो से भाग लगाएंगे तो भी चला जाएगा ठीक है तो ऐसी संख्याएं जिनका ए ये क्या है भाज संख्याएं कहलाती है अब इसके बाद में आता है अभाज संख्याएं अब अभाज संख्याएं क्या होगी तो अभाज संख्याएं बिल्कुल इनकी उल्टी होगी ठीक है अभाज संख्याएं को कैसे परिवासित करेंगे तो अभाज संख्याएं बे संख्य होती है जो सोयम से विभाजित होती है और एक से विभाजित होती है इसके अलावा किसी भी संख्या से विभाजित नहीं होती है जैसे कि यहाँ पर देखो एक हो गई ठीक है इसके बाद में दो भी हो गया ठीक इसके बाद में यहाँ पर हो गया हमारा तीन हो गया ठीक है इसक इसके बाद में 11 हो गया, इसके बाद में 13 हो गया, इसके बाद में 17 हो गया, तो ऐसी संख्या जो है, अब देखिए, एक में एक से ही भाग जाएगा, एक के अलाबा किसी से भाग नहीं जाएगा, अब दो में देखिए, एक से भाग जाएगा, और दो से भाग जाएगा, इस इसके बाद में आती है हमारी अगली संख्या अब हम उसको समझेंगे तो अगली संख्या क्या है देखिए अगली संख्या है परिमे संख्या ठीक है परिमे संख्या अब परिमे संख्या क्या होती है अब हम इसको समझते है ठीक है तो परिमे संख्या है बे संख्या होती है जिनको हम पी वटे क्यू के रूप में लिख सकते है ठीक है मतलब बटे के रूप में लिख सकते है जैसे कि हो ये वाला जो Q है, मतलब नीचे वाली जो संक्या है, वो कभी भी 0 के बराबर नहीं हो सकता, तभी वो हमारी परिमे संक्या कहलाएगी, ठीक है? अब सवाल ये उड़ता है कि क्या सभी प्राकृत संख्याएं परिमे संख्याएं होती हैं तो बिलकुल होती हैं क्योंकि देखिए यहाँ पर जो हमारी प्राकृत संख्याएं हैं ये जो हमारी प्राकृत संख्याएं हैं इसमें यादि हम एक का भाग लगाने हैं सभी में तो कि आपरी में संख्याएं क्या होती है ठीक है तो यहाँ पर हम लिखेंगे आपरी में संख्याएं ठीक है अपरी में संख्याएं ठीक है अब आपरी में संख्याएं क्या होंगी तो आपरी में संख्याएं एसी संख्याएं होती है जिने हम पूर्ण संख्या के रूप में नही निकलेंगी तो उनका जो आंसर है वो दसमलब में आएगा तो एसी संख्याओं को हम क्या बोलते हैं आ परिमेश संख्याओं बोलते हैं क्योंकि इन्हें हम बटे की रूप में नहीं लिख सकते ठीक है चलिए इसके बाद में आता है हमारा वास्तिविक संख्या और आवास्ति संख्या है ठीक है तो बास्तिविक संख्या को हम जान लेते हैं सबसे पहले क्या होता है वास्तिविक संख्या ठीक है वास्तिविक संख्या है ठीक है अच्छा बास्तिविक संख्या हो देखो नाम से हमें समझ में आ रहा है कि बास्तिविक संख्याएं मतलब जो संख्याएं बास्तब में exist करती हैं उन संख्याओं को हम बोलते हैं बास्तिविक संख्याएं जैसे कि कोई भी हमारी negative संख्या हो गई कोई भी हमारी positive संख्या हो गई zero हो गया कोई भी संख्या हो गई, वो संख्याएं हमारी क्या कहलाती हैं, बास्तविक संख्याएं कहलाती हैं, जिने हम अंकों में प्रदर्सित कर सकते हैं, उन्हें हम वास्तविक संख्याएं कहते हैं, या फिर हम ये लिख सकते हैं, कि सभी प्रकार की संख्याएं बास्तविक संख्य तो आवास्तिविक संख्याएं क्या होंगी जैसे कि रूट के अंदर कोई भी नेगेटिव संख्या होगी तो उसे हम बोलेंगे आवास्तिविक संख्याएं जैसे कि माइनस का रूट 3 हो गया, माइनस का रूट 5 हो गया, माइनस का रूट 3 हो गया, माइनस का रूट 2 हो गया, तो ये जो संख्या है ये क्या है आवास्तिविक संख्या है मतलब कि ये कोई बास्तिविक संख्या नहीं है ठीक है तो ये हो गए हमारी संख्याओं के टाइप जो हमने अभी यहाँ पर समझ लिए ठीक है एक बार हम इनको रिबीजन कर लेते हैं और फिर इस वीडियो को हम end करेंगे, ठीक है? चलिए, सभी संख्याओं को हम एक साथ पहले लिख लेते हैं, ठीक है? तो देखिए, सबसे पहला type हमने पढ़ा था, कि भईया, प्राकृत संख्याओं क्या होती हैं? तो प्राकृत संख्याएं बे संख्याएं होती हैं जिनको हम गिन सकते हैं जैसे की 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 और इनका कोई भी end नहीं है मतलब ये अनंत तक जाएंगी उसको हम बोलते हैं प्राकृत संख्याएं इसके बाद आता है पून संख्याएं जब पून संख्याओं के साथ में जीरो को भी सामिल कर लिया जाएगा तो हम उसे बोलेंगे पून संख्याएं पून संख्याएं जीरो से स्टार्ट होती हैं प्राकृत संख्याएं एक से स्टार्ट होती हैं ठीक है इसमें 0 भी सामिल होती है, 0 के इस तरफ जाएंगे, तो प्लस वाली संख्याएं होंगी, 0 के इस तरफ आएंगे, तो माइनस वाली संख्याएं होंगी, और दोनों संख्याएं अनंत तक जाएंगी, अगर आप positive की side बढ़ेंगे, तो भी अनंत तक जाएंगे, negative की side है सम संख्याएं ठीक है तो यह हो गए हमारी सम संख्याएं दो चार छे आर दस और यह भी आगे बढ़ती चली जाएंगी इसके बाद में आता है बिसम संख्याएं तो एसी संख्याएं जो दो से पूरी तरह से विभाजित नहीं होती है उनको हम बोलते हैं बिसम संख्याएं जैसे कि एक, तीन, पाँच, साथ, नो, ग्यारा, तेरा, पंदरा, सतरा एंसी संख्याएं दो से बिभाजित नहीं होगी तो इनको हम क्या बोलेंगे बिसम संख्याएं ठीक है इसके बाद में आता है भाज्य संख्या, भाज्य संख्याएं बे संख्याएं होती हैं, जो खुद से भी विभाज्यत हो जाती हैं, एक से भी विभाज्यत हो जाती हैं, और उसके अलाबा किसी और संख्या से भी विभाज्यत हो जाती हैं, उसको हम बोलते हैं भाज्य संख्य जैसे कि हम मान लें कि भाईया चार है ठीक है तो चार एक से भी विभाजित हो जाता है चार दो से भी विभाजित हो जाता है और चार चार से भी विभाजित हो जाता है इसका मतलब क्या है ये है भाजिसंख्या ठीक है चलिए भाजिसंख्या को आप समझ गए इसके बाद में जाता है अभाज संख्या, तो अभाज संख्या क्या होती है, वो या तो खुद से विभाजित होती है, और एक से विभाजित होती है, इसके अलावा किसी से भी विभाजित नहीं होगी, जैसे कि मान लेते हैं पांच, पांच में यदि आप एक से भाग लगाएंगे, तो चला जाएगा ठीक है एक से पूरा पूरा भाग चला जाएगा और इसके अलाबा सिर्फ 5 से भाग जाएगा 5 एकम 5 और इसके अलाबा किसी से भी भाग नहीं जाएगा इसलिए इसको हम क्या बोलते हैं भाज संख्याएं ठीक है इसके बाद में आता है परिमे संख्याएं तो परि भी भी 0 के बरावर नहीं हो सकती, अगर वो 0 के बरावर हो जाती है, तो वो संख्या परिमे संख्या नहीं कहलाईगी, इसके बाद में आता है आपरिमे संख्या हैं, तो आपरिमे संख्या हैं, बे संख्या होती हैं, जो रूट के अंदर होती हैं, जैसे रूट 2 हो गया, रू इसके बाद में आता है आवास्तिविक संख्याएं तो आवास्तिविक संख्याएं वो संख्याएं होती हैं जो root के अंदर negative संख्याएं होती हैं उनको हम बोलते हैं आवास्तिविक संख्याएं ठीक है तो हमने सभी संख्याओं को टाइप को पढ़ लिया है आसा है आपको आज में आ गई होंगी तो चलिए आज की इस वीडियो में इतना ही अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करिए शेयर करिए और अगर चैनल से जुड़े रहना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके वेल आइकन को दबा लीजिए चलिए मिलत अगली वीडियो में तब तक के लिए जय हिंद जय भारत